Hi guys and welcome back to Mr Indian Sir channel. और फाइनली हम लोग क्लास नाइन्थ के सेकेंड चैप्टर पॉलिनॉमियल्स के फोर्थ एक्सरसाइज यानी जो लास्ट एक्सरसाइज है इस चैप्टर का उस पर आ चुके हैं। ये एक्सरसाइज गाइस हाईली ना इन आइडेंटिटीज के ऊपर बेस्ड है और जिसके ऊपर ना ये 10 आइडेंटिटीज के ऊपर ना मैंने एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा वीडियो बना रखा है एक्सप्लेनेशन पार्ट में, जो सेकेंड एक्सप्लेनेशन पार्ट था पॉलिनॉमियल्स का, कि ये आइडेंटिटीज के फॉर्मूलेस कैसे जनरेट होते हैं। अगर आपको ये दसों आइडेंटिटीज बहुत ही अच्छे से पता है तो आपको ये क्वेश्चंस सॉल्व करने में एक पैसे की प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ऑलराइट गाइस, सो हम लोग आ चुके हैं एक्सरसाइज 2.4 पे और आओ धनाधन चालू करते हैं इसको सॉल्व करना। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या गिवन है हमारे लिए एक्सरसाइज 2.4 में। फर्स्ट क्वेश्चन है use suitable identities okay to find the following product. Okay, so यहां पर आपके पास बहुत सारी आइडेंटिटीज गिवन है गाइस, 10 आइडेंटिटीज हैं। इसमें से जो सूट करे इस क्वेश्चन को या फिर इस गिवन स्पेसिफिक पॉलिनॉमियल को कहो या फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कहो, इनके ऊपर कौन सा आइडेंटिटी सूट कर रहा है उसको यूटिलाइज करके इसको आपको सिंप्लीफाई करना है। ओके, सो फर्स्ट वाला देखिए क्या गिवन है, x प्लस फोर ब्रैकेट में और सेकंड ब्रैकेट में है x प्लस टेन। तो आओ देखते हैं ये कैसे सॉल्व होगा। क्वेश्चन नंबर वन हमारा। सो गाइस ये रहा हमारा क्वेश्चन वन का फर्स्ट वाला। क्या है गाइस वो, ब्रैकेट में x प्लस फोर और दूसरे ब्रैकेट में है x plus ten. Okay, so अगर आपको आइडेंटिटीज अगर अच्छे से याद है गाइस तो ये बिल्कुल आइडेंटिटी किससे मैच कर रही है, ये आइडेंटिटी मैच कर रही है x plus a into x plus b और इसका फॉर्मूला होता है एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में a plus b into x plus a b. Okay, so ये बिल्कुल इस आइडेंटिटी से मैच कर रही है, तो हम लोग यही वाली आइडेंटिटी इस पे अप्लाई करेंगे। तो क्या हो जाएगा ये चीज, एक्स स्क्वायर यानी यहाँ पे फर्स्ट वाला टर्म एक्स स्क्वायर हो जाएगा plus a b, a plus b sorry, so यहाँ पे ये ए का रोल प्ले कर रहा है, यहाँ पे बी का रोल ये प्ले कर रहा है। Okay, so four plus ten into x plus a multiply by b यानी four multiply by ten. So ये हो जाएगा आपका x square plus four plus ten fourteen x plus four ten ज़ा फोर्टी, और ये है आपका उस आइडेंटिटी का एक्सपेंशन या फिर सिंप्लीफिकेशन। ओके, आओ सेकंड वाला देखते हैं। सेकंड वाला क्या गिवन है हमारे लिए, बहुत सिंपल है गाइस। सेकंड वाला है x प्लस एट एक ब्रैकेट में, सेकंड ब्रैकेट में x minus ten. Okay, so आओ सेकंड वाला देखते हैं।
ये है x प्लस एट, दूसरे ब्रैकेट में है x माइनस टेन। ओके, सो ये हम वापस से देखो सेम आइडेंटिटी यूज करने वाले हैं, वो है हमारा x प्लस ए एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में x प्लस बी अगर होगा तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एक ब्रैकेट में a plus b into x plus a b. Okay, तो अब हम लोग क्या करेंगे, ये आइडेंटिटी यहाँ पर यूज कर देंगे, तो वो हो जाएगा हमारा x square plus a plus b. Okay, bracket में ए का रोल प्लस एट प्ले कर रहा है और बी का माइनस टेन, तो एट माइनस टेन ये ऐसे होगा। ओके, प्लस का मतलब ये नहीं कि आपको प्लस ही लगा देना अपनी तरफ से, जो भी वहां पे अवेलेबल है वो। Plus a multiply by b, a है हमारा eight multiply by minus ten. Okay, so guys ध्यान रखना, ये एकदम प्लस माइनस बहुत ही केयरफुली करना रहता है, फॉर्मूले के हिसाब से नहीं कि प्लस है तो प्लस ही कर देना है। सो, ये हो जाएगा x square eight minus ten, eight minus ten आपका हो जाएगा माइनस टू एक्स और ये हो जाएगा माइनस एट टेन ज़ा एटी। ओके, ये है आपके सेकंड का आंसर और इसी के साथ हम कंप्लीट कर चुके हैं। आओ थर्ड क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारे लिए। हम्म, थर्ड वाला है यहाँ पर three x plus four, second bracket में है थ्री एक्स माइनस फाइव। चलो third, three x plus four एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में है थ्री एक्स माइनस फाइव। ओके, चलो देखिए वापस से गाइस सेम आइडेंटिटी है हमारी, कैसी है ये, बिल्कुल a x plus a into x plus b जैसा ही है बिल्कुल ये सीन। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एक ब्रैकेट में a plus b into x plus a b. हर बार गाइस आपको इस आइडेंटिटी को मेंशन करना है वहां पे, जैसा भी आइडेंटिटी यूटिलाइज कर रहे रहेंगे आप उस स्पेसिफिक क्वेश्चन के लिए। सो, देखिए x का रोल कौन प्ले कर रहा है, थ्री एक्स प्ले कर रहा है, तो हो जाएगा ये थ्री एक्स का स्क्वायर। ओके, प्लस ब्रैकेट में a प्लस बी, ए का रोल प्ले कर रहा है प्लस फोर और बी का रोल प्ले कर रहा है minus five, four minus five multiply by किससे करना था हम लोगों को, एक्स से। एक्स का रोल कौन प्ले कर रहा है, थ्री एक्स कर रहा है, ये बहुत केयरफुली ध्यान रखना है। Okay, plus a b, a का रोल फोर है, मतलब four multiply by minus five. Okay, so ये हो जाएगा थ्री एक्स, एक्स का स्क्वायर हो जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर। ओके, थ्री का भी स्क्वायर होगा, एक्स का भी स्क्वायर होगा। Four minus five minus one आएगा। ओके, माइनस वन का मल्टीप्लाई जब हम थ्री से करेंगे थ्री एक्स से, तो माइनस थ्री एक्स आ जाएगा, और यहाँ पे फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, यानी आपका मेन आंसर आ गया nine x square minus three x minus twenty.
ओके, ये था आपका थर्ड वाला। चलो फोर्थ वाले पे आते हैं। फोर्थ वाला क्या है हमारे लिए गिवन, ये देखो गाइस, एक ब्रैकेट में है y square plus three upon two, दूसरे ब्रैकेट में है y square minus three upon two. Okay, so आओ सॉल्व करते हैं इसको। फोर्थ, ओके, फोर्थ वाला देखेंगे क्या है। एक ब्रैकेट में है y square plus three upon two, दूसरे ब्रैकेट में है y square minus three upon two. Okay, अब गाइस यहां जरा ध्यान दो, आइडेंटिटी किससे, कौन सी आइडेंटिटी से मैच कर रही है ये वाली। देखिए गाइस यहाँ पे मैंने सामने रख रखा है, सब फटाफट होता है, बोर्ड पे सब बहुत सरदर्द बन जाता है। A square minus B square वाली आइडेंटिटी, आई मीन ये वाली आइडेंटिटी देखो, ए प्लस बी दूसरे ब्रैकेट में है ए माइनस बी, राइट। तो उसका फॉर्मूला होता है A square minus B square. So ये सब आपको झट से ना दिखते ही देखते ही मालूम पड़ जाना चाहिए कि आप यहाँ पे क्या आइडेंटिटी यूज कर रहे हो। ए प्लस बी एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में अगर ए माइनस बी होगा तो ये होता है A square minus B square के बराबर। ओके, सो हम ये आइडेंटिटी अब इसमें यूटिलाइज करेंगे। तो ए का रोल कौन प्ले कर रहा है, वाई स्क्वायर, यानी वाई स्क्वायर ए है और ऑलरेडी हमको उसका भी स्क्वायर करना है, राइट। माइनस बी का स्क्वायर, और बी का रोल थ्री अपॉन टू प्ले कर रहा है, थ्री अपॉन टू का square. Okay, so Y square का स्क्वायर। ओके, यहाँ पे एक लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स यूटिलाइज कर रहे हैं कि a to the power m होगा और उसके भी पावर में m n होगा, सॉरी कोई डिफरेंट आइडेंटिटी, तो ये हो जाएगा a to the power m n, यानी m और n का मल्टीप्लाई हो जाता है। तो वहीं यहाँ पे स्क्वायर का भी स्क्वायर है, यानी टू टू ज़ा फोर, y to the power four minus ये दोनों का स्क्वायर जब होगा तो थ्री का स्क्वायर होता है नाइन अपॉन टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, यानी y to the power four upon minus sorry nine upon four. तो ये था गाइस आपका फोर्थ वाले का सोल्यूशन। और अब हम आ चुके हैं फर्स्ट वाले के फिफ्थ वाले पे, और देखिए क्या गिवन है, थ्री माइनस टू एक्स एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में है three plus two x. Okay, चलो फिफ्थ वाला क्या है, थ्री माइनस टू एक्स एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में है three plus two x, right. अभी गाइस देखो सिमिलर कंडीशन है के केस है हमारे पास, ये है a minus b into a plus b जैसा सीन, राइट। और ये हमेशा a square minus B square होता है। गाइस देखो इसके पहले वाले क्वेश्चन में है, इसके पहले वाले क्वेश्चन में मैंने ए प्लस बी और ए माइनस बी लिखा था, तो इससे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है। फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री लिख दो या फिर इस वाले केस में थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर लिख दो, क्योंकि जिस पैटर्न में क्वेश्चन गिवन है मैंने उसी पैटर्न में उस आइडेंटिटी को लिखा है। तो यहाँ पे अब ये आइडेंटिटी हम लोग फिर से यूज करेंगे, तो ए के बदले कौन है यहाँ पर, थ्री है, तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर माइनस बी के बदले कौन है, टू एक्स है, तो टू एक्स का स्क्वायर, राइट। सो ये जो हो जाएगा थ्री का स्क्वायर हो जाएगा आपका नाइन माइनस टू एक्स का स्क्वायर हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। और इसी के साथ आपके क्वेश्चन नंबर वन के पांचों क्वेश्चंस सॉल्व हो चुके हैं। ओके, काफी लंबा एक्सरसाइज है गाइस, इसमें मेरे पास रुकने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं है। आओ अब क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया है हमारा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या कह रहा है हमारे लिए या फिर आपके लिए। ये देखिए, evaluate the following products without multiplying directly. Okay, यहाँ पर कुछ ना गाइस मल्टीप्लिकेशन आपके सामने गिवन है, तीन केसेस हैं, 103 इंटू 107, सेकंड केस है 95 इंटू 96 और थर्ड केस है 104 इंटू 96। अब आपको ना इनको डायरेक्टली मल्टीप्लाई नहीं करना है जैसे बचपन में आप मल्टीप्लाई करते थे। अब आपको अपना दिमाग चलाकर आइडेंटिटी यूटिलाइज करनी है। ओके, सो फर्स्ट वाला जो केस होगा हमारा वो होगा 103, उसको हम लोग सॉल्व करते हैं। ओके, सो क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट वाला जो है वो क्या गिवन है, 103 मल्टीप्लाई बाय 107। ओके, चलो आओ देखते हैं इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे। सो गाइस ये केस क्या हो जाएगा, ये देखिए 100 को हम कैसे ले सकते हैं, 100 प्लस थ्री, और 107 को कैसे ले सकते हैं, 100 प्लस सेवन। ओके, अब आपके दिमाग में आ गया होगा कि ये कैसे होगा। गाइस देखो ये बिल्कुल ये वाली आइडेंटिटी की तरह हो गया है, एक्स प्लस ए एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में x plus B. Okay, so guys ये एरर हो गया छोटा सा, इसके लिए मैं माफी चाहता हूं। अब ये मल्टीप्लिकेशन है। अब देखो गाइस ये किसके बराबर होता है, एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में a plus b into x plus a b. Okay, so यहाँ पे ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर यानी हंड्रेड का स्क्वायर, तो हम यूटिलाइज जब करेंगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड का square plus a plus b यानी three plus seven, three a का रोल प्ले कर रहा है और सेवन बी का, so three plus seven into x, और एक्स तो हंड्रेड, हंड्रेड प्ले कर रहा है उसका role hundred plus a b यानी थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, मल्टीप्लाई करके रखेंगे। नेक्स्ट देखो अब क्या हो जाएगा, हंड्रेड का स्क्वायर कितना हो जाएगा, हंड्रेड इंटू हंड्रेड यानी ten thousand plus seven plus three ten, और टेन का मल्टीप्लाई हंड्रेड से करेंगे गाइस ना तो वन थाउजेंड होता है। हम लोग क्लास नाइन्थ में हैं, अभी इतना भी सोच सोच के करेंगे तो लेट होने लगेगा। तो ये हो जाएगा ten thousand plus one thousand plus twenty one, so कितना हो जाएगा ten thousand plus one thousand eleven thousand, और इलेवन थाउजेंड प्लस ट्वेंटी वन कितना हो जाएगा इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी वन।
ऑलराइट गाइस, सो ये था हमारे क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट वाला। ओके, अब आते हैं सेकंड वाले पे। सेकंड वाला क्या है? सेकंड वाला देखो गाइस क्या है, 95 मल्टीप्लाई बाय 96 है ना, देख रहे हैं ना क्वेश्चन यहाँ पे है आपका सेकंड, 95 मल्टीप्लाई बाय 96। सो गाइस 95 मल्टीप्लाई बाय 96 वाला केस भी बिल्कुल ऐसे ही होगा, पर माइनस करके करेंगे हम, समझे ना। देखिए एकदम सिंपल है, बस आपको आइडिया लग जाना चाहिए कि क्या करना है। देखो 95 हाँ मल्टीप्लाई बाय 96 है, आपको इसको डायरेक्टली मल्टीप्लाई नहीं करना है, वहां पे क्वेश्चन में प्रॉपरली गिवन है कि आपको एक आइडेंटिटी की तरह उसको क्रिएट करना है या फिर उसको उस रूप में लाना है और फिर सिंप्लीफाई करना है। सो 95 कैसे लिख सकते हैं हम, 100 माइनस फाइव, राइट, और 96 को 100 माइनस फोर, ठीक है। और हम फिर ऐसे इसको करके पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही सॉल्व करेंगे। पिछला वाला क्वेश्चन क्या था कि अगर हमारा x प्लस ए है एक ब्रैकेट में और x प्लस बी है तो ये हो जाता है x square plus a plus b into x plus a b. अब गाइस देखो, बार बार आप लोग एक चीज नोटिस कर रहे रहोगे कि फॉर्मूले में तो प्लस है प्लस है, तो यहाँ तो माइनस माइनस है, तो जहां माइनस है हम उसको माइनस ही रख के चलेंगे, ठीक है। वो फॉर्मूला बस देखने के लिए बनाया गया वैसा, बट जहां पे माइनस आएगा तो हम यहाँ पे माइनस भी यूटिलाइज, माइनस ही यूटिलाइज करेंगे। सो, अब आओ देखते हैं हंड्रेड का स्क्वायर क्या हो जाएगा। फर्स्ट केस हंड्रेड का square plus a plus b, a किस कौन रोल प्ले कर रहा है, minus five, b minus four role play कर रहा है, so minus five minus four into x, x कितना है वन हंड्रेड प्लस ए बी है ना, तो minus five into minus four. Guys मैं ब्रैकेट इसके लिए लगा रहा हूं, देखो थोड़ा कंफ्यूजन ना हो जाए। ये प्लस स्टैंडर्ड फॉर्मूले के हिसाब से ए हमारा माइनस फाइव है और बी हमारा माइनस फोर है, राइट। अब हंड्रेड का स्क्वायर टेन थाउजेंड होता है, ओके, प्लस हाँ एक्चुअली माइनस आने वाला है तो मैंने अभी प्लस लगा दिया, तो मैं ब्रैकेट यूज करके चलूंगा। माइनस फाइव और माइनस फोर जो होता है माइनस नाइन होता है, ठीक है। तो चलो अभी मैंने यहाँ पे प्लस लिख दिया तो एक लाइन मेरे को जबरदस्ती और बढ़ानी पड़ जाएगी, minus nine multiply by one hundred, okay, और minus five multiply by minus four plus twenty हो जाएगा, बाहर भी प्लस है तो हम यहाँ प्लस ट्वेंटी लगा देंगे। नेक्स्ट लाइन में देखते हैं क्या हो जाएगा। ये देखो ये टेन थाउजेंड हमारा ऐसे ही रहेगा और nine multiply by one hundred nine hundred हो जाएगा, और जो कि माइनस है तो माइनस प्लस ट्वेंटी, ओके। और जब गाइस आप अब इनको सिंप्लीफाई करेंगे, देखो टेन थाउजेंड में से नाइन, चलो अब इतना तो मैं आपको करके दिखा देता हूँ साइड में ताकि कंफ्यूजन ना हो। ये देखिए टेन थाउजेंड है माइनस नाइन हंड्रेड करेंगे तो कितना बचेगा, आप ही जरा सोचो, नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड बचेगा। और नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड में हम ट्वेंटी और प्लस करेंगे, देखो ये क्या बचेगा, जीरो जीरो फिर ये वन और ये नाइन, नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड में हम ट्वेंटी प्लस कर देंगे तो आ जाएगा नाइन वन टू जीरो, ठीक है। सो इसका आंसर आ जाएगा आपका नाइन वन टू जीरो।
ओके, सो देख रहे हैं आप 95 मल्टीप्लाई बाय 96 का आंसर कितना आएगा, 9120। देख रहे हो, डिफिकल्ट मल्टीप्लीकेशंस करने की अब हम लोग को जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। ऐसे ऐसे फॉर्मूलेज हमारे मैथमेटिशियंस लोगों ने डिजाइन कर दिए हैं ताकि हमारी चीजें इतनी डिफिकल्ट जो थी वो अब आसानी से हम सिंप्लीफाई कर ले रहे हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 के थर्ड वाले पे और देखते हैं वहां क्या है हमारे लिए। 104 मल्टीप्लाई बाय 96, ओके, 104 मल्टीप्लाई बाय 96 है गाइस। सो देखते हो इसको कैसे सॉल्व करते हैं हम लोग। 104 मल्टीप्लाई बाय 96, थर्ड वाला 104 मल्टीप्लाई बाय 96। सो 104 को कैसे लिख सकते हैं, 100 प्लस 4 लिख सकते हैं और 96 को 100 माइनस 4 लिख सकते हैं। समझ रहे हो? अब देखो गाइस ये आइडेंटिटी किसके बराबर हो गई है। हाँ, अरे यार, ए प्लस बी, हम लोग एक्स भी यूज कर रहे थे या बी यूज कर रहे थे, चलो ए प्लस बी एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी। गाइस अभी तक मैं एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई शायद आइडेंटिटी यूज कर रहा हूं, तो वो उससे फर्क बिल्कुल नहीं पड़ रहा है। ये हो जाएगा A square minus B square, ठीक है। तो वही चीज हम यहां यूज कर देंगे। अब देखो ए का स्क्वायर यानी ए का रोल 100 प्ले कर रहा है और बी का रोल 4 प्ले कर रहा है, तो 100 का स्क्वायर माइनस 4 का स्क्वायर। ओके, सो 100 का स्क्वायर कितना होता है, 10,000 होता है, और 4 का स्क्वायर 4 4 जा 16। ओके, सो 10,000 में से 16 माइनस करेंगे तो 9,984 आएगा। ओके, लेकिन अगर आपको थोड़ा भी कंफ्यूजन हो तो आप यहाँ पे साइड में माइनस उसको प्यार से करके देख सकते हैं, ठीक है। माइनस जब आप 16 करेंगे तो देखिए ये 10 हो जाएगा वहां से आते आते, हम्म, और ये 9 हो चुका रहेगा, ये 9 हो चुका रहेगा, ये भी 9 हो चुका रहेगा ना कट के 10। सो ये 10 माइनस 6 4, 9 माइनस 1 8, यहाँ पे 9, यहाँ पे 9, देखिए 9984 आया है। और इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर 2 भी कंप्लीट हो गया है गाइस। हम्म, तीन ही क्वेश्चन थे उसमें। और अगर ऐसा कुछ भी आता है तो आप अपने दिमाग से उसको किसी आइडेंटिटी की तरह जरूर बना लें। जैसे 103, 107 था, 195, 96 था, और यहाँ पे थर्ड वाला 104 इंटू 96 था। आप उसको किसी आइडेंटिटी की तरह बना लेंगे ना तो बहुत ही आसान हो जाएगा उसको सिंप्लीफाई करना। ओके, चलो अब हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 3 क्या है। क्वेश्चन नंबर 3 है factorise the following using appropriate identities. अब गाइज यहाँ पे कुछ आ, हमको एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस गिवन है, यू कहो कुछ पॉलिनोमियल्स गिवन है, और आपको कुछ अप्रोप्रिएट आइडेंटिटीज यूटिलाइज करके इसको फैक्टराइज करना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक्सटेंडेड फॉर्म में है ऑलरेडी। किस फॉर्म में है? एक्सटेंडेड फॉर्म में। देखिए nine x square plus six x y plus y square. आओ देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। एक एक चीज, एक एक क्वेश्चन, हर क्वेश्चन को सॉल्व करना है गाइस, ये हमारी प्रायोरिटी है। आप लोगों को मतलब ये नहीं कि एक क्वेश्चन करके फिर आप लोग को बोल दिया जाए कि चलो बाकी आप लोग खुद से कीजिए, ये नहीं है, खुद से करेंगे बहुत अच्छी बात है, बट आपको एक पूरा सपोर्ट मिलना चाहिए, एक एक क्वेश्चन का आंसर आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। थर्ड का फर्स्ट देखो क्या है, nine x square plus six x y plus y square. Okay guys, अब देखो गाइस, अब आपके ना यहां से खेल ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है, ट्रांसफॉर्म हो रहा है। अब आपको ना थोड़ा सा मैच्योर लेवल पे लेके जा रहे हैं। अक्सर आपको ना, आप, अक्सर आपको देखो अभी तक ये बात समझ में आती थी कि ए प्लस बी का अगर स्क्वायर गिवन है तो ये होता है a square plus two a b plus b square. Okay, और जनरली आपके दिमाग में ये फॉर्मूला इस डायरेक्शन से ऐसे पता रहता है आपको, बट मैंने एक्सप्लेनेशन पार्ट में भी बहुत ही बार ये बात कहने की, कहने पे जोर दिया था कि ऐसे ऐसे यहां से यहां जाना अच्छी बात है, जो लोग को पता है मैं समझता हूं वो लोग ठीक हैं, बट जो बच्चे ऐसा गिवन है सिचुएशन और ऐसा बना लेंगे वो चैंपियंस हैं। और अब देखो आपको इसकी जरूरत पड़ गई है, तो इससे सबसे पहले आपको अपनी सोच बदलनी होगी कि ये क्या गिवन है। अब ये गाइस ना देखिए इस फॉर्म में गिवन है और आपको ऐसे बनाना है, ठीक है। तो अब देखिए ये क्या है, इसके बदले में थ्री एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं। यहां पर देखिए y है, ओके, y का स्क्वायर है, यानी एक y का स्क्वायर हो सकता है। यानी अगर मेरा a यहां पर थ्री एक्स हो गया है और b y हो गया है, और हमारा फॉर्मूला क्या है, two into three x into y. देखो टू थ्री जा सिक्स एक्स वाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अब ये एक्स किस कैसे हो गया, a square plus two into a into b, है ना, प्लस बी का स्क्वायर, और ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। समझे गाइस, ये, ये स्मार्टनेस आपके अंदर जिस दिन आ गई, आप अगर इसको रिवर्स कंडीशंस में, सॉरी इसको प्रेजेंट करना सीख जाएंगे तो समझ लेना कि आप अपना लेवल बढ़ा चुके हैं मैथमेटिक्स के अलजेब्रा का स्पेशली। ओके, सो आप इसको गाइस सॉल्यूशंस में गाइस आप घबरा मत जाना, कभी-कभी देखिए सोल्यूशन ऐसे गिवन है किसी किसी बुक में या आंसर्स या टेक्स्ट बुक्स के पीछे, सो वो थ्री एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर होता है, three x plus y into three x plus y. So मुझे तो लगता है ये मोस्ट सिंप्लीफाइड आंसर है, ये होना चाहिए, बट कभी-कभी टेक्स्ट बुक्स भी लोग प्रीफर करते हैं, तो मेन आंसर यहाँ पे गिवन ऐसा रहेगा, और कुछ टीचर्स लोग झटके झटके में चेक करने में अगर वो आंसर नहीं मिलेगा यही मिल जाएगा, उनको लगेगा कि गलत है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है क्विक क्विक करने के चक्कर में। ओके, सो ये था आपका फर्स्ट वाला गाइस। अब जरा सेकंड वाले पे आते हैं, देखते हैं सेकंड वाला क्या गिवन है। आप समझ चुके होंगे अब ये खेल कैसा है, खेल है उल्टा पुल्टा वाला, जो उल्टे से सीधा कर ले वो है सिकंदर। Four y square minus four y plus one, देखिए सेकंड वाला है ना, बुक शीट्स में कितना मजा आ रहा है, धनाधन धनाधन सॉल्व हो रहा है। मैं ये बोर्ड पे तो कर ही नहीं पाता था गाइस, पागल हो जाते थे, उतना इंतजाम ही नहीं है हम लोग, यही तो नुकसान है गांव खेड़े में रहने का।
Four y square minus four y plus one. Okay, अब देखिए गाइस, वापस से हम लोग को कुछ ऐसी आइडेंटिटी का दिमाग चलाना है जो उसको एक आइडेंटिटिकल रूप दे दे। ओके, अभी जस्ट मैं आपको बता के आया हूं कि अगर आपको ध्यान देना, ध्यान देते रहो, मैं हर बार ही वो फॉर्मूलाज लिखूंगा, दिमाग में धंसा देना है मेरे को आप लोगों के ये। ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square minus two A B plus B square, right guys. तो यहां से यहां जाना कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, यहां से यहां बहुत सारे स्टूडेंट चले जाते हैं, बट जो स्टूडेंट यहां से इसको यहां ला सकता है वो है चैंपियन। और वैसा ही केस अब हमारे पास सामने यहां गिवन है। फोर वाई के स्क्वायर को मैं टू वाई का होल स्क्वायर लिख सकता हूं और वन के स्क्वायर को मैं वन का स्क्वायर ऐसे, आई मीन वन को वन का स्क्वायर लिख सकता हूं। बचा क्या, इधर माइनस चाहिए, minus two multiply by four y चाहिए, यानी टू वाई, टू टू जा फोर वाई, माइनस फोर वाई हो चुका है, मल्टीप्लाई बाय वन कर देंगे तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि माइनस फोर वाई ही आएगा, क्योंकि वन हम लोग को चाहिए। अब देखो क्या ये आइडेंटिटी इसकी तरह हो चुकी है, ए स्क्वायर टू वाई का square minus two into A into B plus B का स्क्वायर हो गया है ना गाइस। तो अब आपका फॉर्मूला हो जाएगा टू वाई माइनस वन का होल स्क्वायर, आई मीन ये ऐसे कन्वर्ट हो चुका रहेगा। ऑलराइट, और आप इसको जो कि जैसे आंसर्स पीछे कहीं कहीं गिवन है या फिर कुछ सॉल्यूशंस मैंने इंटरनेट पे जब मतलब जहां पे भी आप देखेंगे तो वो ज-, वैसा ही गिवन है, तो आप उसको वैसे ही रिप्रेजेंट कीजिए, रिस्क लेने का बिल्कुल नहीं, वरना जल्दी जल्दी में आपको यहाँ कोई गलत भी दे सकता है, उनको ध्यान नहीं रहेगा, इतना क्विक रहते हैं लोग एग्जाम्स में। Alright guys, I hope so अब ये सब चीजें आपके कंट्रोल में आ रही होंगी, आपके दिमाग में जा रहा होगा कि क्या आइडियाज यूटिलाइज करने हैं इस, uh, इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए। One of the मो बेस्ट एक्सरसाइजेस है मैं गाइस कहूंगा क्लास नाइन्थ के, uh, किसी भी स्टूडेंट के लिए, जो उनको एल्जेब्रिकली ना बहुत स्ट्रॉन्ग कर देने वाला है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, x square minus y square upon hundred है। गाइस आप देखते ही आपका शायद दिमाग डोल गया होगा कि ये किस, uh, आइडेंटिटी की तरह हम इसको बनाने वाले हैं। तो चलो आओ देखते हैं क्या है। थर्ड है x square minus y square upon one hundred है हमारे पास। एक्स स्क्वायर को तो मैं एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहने दूंगा, माइनस वाई अपॉन टेन का ये होल स्क्वायर जैसा बन सकता है। देखो वाई का स्क्वायर अपॉन टेन का भी स्क्वायर हो जाएगा तो हंड्रेड हो जाएगा। और अब ये किस आइडेंटिटी की तरह हो गई है, x square minus y square या a square minus y square के, और ये क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वाई और एक ब्रैकेट में एक्स प्लस वाई की तरह हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें x का रोल x ही प्ले कर रहा है, तो ये हो जाएगा x माइनस वाई का रोल y अपॉन टेन प्ले कर रहा है, तो y अपॉन टेन एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में x plus y upon ten, और काम खत्म। क्वेश्चन नंबर थ्री के भी तीनों क्वेश्चंस हो गए हैं आपके लिए। ओके, एक एक क्वेश्चन को बहुत ही ब्यूटीफुली नीट एंड क्लीन आपके सामने प्रेजेंट किया जा रहा है। और अब हम लोग आ गए हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे, देखते हैं वहां क्या है हमारे लिए।
ठीक है गाइस, तो ये मस्त मजा आ रहा है भाई, कम से कम इसी बहाने मेरा जो सपना था क्लास नाइन्थ और टेंथ का मैथमेटिक्स पूरा इंटरनेट पे रख देने का, वो किसी तरह कंप्लीट हो जा रहा है, वरना ये बोर्ड पे करते करते तो बहुत पागल हो गया होता था मैं, समझे। चलो आओ फोर्थ क्वेश्चन को रीड करते हैं, क्या है हमारे लिए वहां पर। Expand each of the following using suitable identities. Okay, यहाँ पे छह आइडेंटिटीज, आई मीन छह एक्सप्रेशंस गिवन है, यूं कहो कि क्वाड्रेटिक इक्वेशंस गिवन है, और आपको इनको कोई सूटेबल आइडेंटिटी, एक अच्छी सी आइडेंटिटी यूटिलाइज करनी है इन छह क्वेश्चंस के लिए, और उनको फिर एक्सपैंड करना है, उनको बड़ा फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। ठीक है, देखो कौन सी आइडेंटिटी यहां पे यूज हो रही है, लिखो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फर्स्ट वाला। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फर्स्ट वाला क्या है और कैसे सिंप्लीफाई होगा। X plus two y plus four z का होल स्क्वायर है। ओके, और गाइस यहां पे देखो कौन सी आइडेंटिटी यूज हो रही है, ये देखिए फिफ्थ वाली आइडेंटिटी, जरा ध्यान से देखिए तो क्या है, a plus b plus c का होल स्क्वायर अगर है हमारे पास तो वो होता है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two a c या सी ए। ओके, सो मुझे आप समझ गए होंगे गाइस, देख लो छह के छह क्वेश्चंस उसी आइडेंटिटी पे बेस्ड हैं और वो छह के छह आंसर्स आपको उसी आइडेंटिटी को यूटिलाइज करके निकालना है। ओके, तो चैलेंजिंग तो है इसमें कहीं ना कहीं questions, but I hope so आपको इतना तो अंदाजा लग गया होगा कि क्वेश्चन नंबर फोर में सिर्फ एक आइडेंटिटी है जिसको यूज करके आपको छह क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। कौन सा है वो identity? A plus B plus C का जो होल स्क्वायर होता है वो होता है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two a c. Okay guys, so अब ध्यान दो, आपको हर बार ये बात दिखानी है वहां पे गाइस कि आप क्या आइडेंटिटी वहां पे यूज कर रहे हो हर बार ही। हम्म सो अब यहाँ पे हम इस आइडेंटिटी को जब अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी सी का रोल कौन प्ले कर रहा है उस बात का ध्यान रखना है, माइनस का भी ध्यान बहुत रखना है आपको, जो कि हमारा केस सारा पॉजिटिव में है तो इसमें हमको साइन का इतना टेंशन नहीं है, सारे साइन पॉजिटिव ही होंगे। सो ए का रोल कौन प्ले कर रहा है, एक्स कर रहा है, तो एक्स का स्क्वायर, देखिए ए का स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर। बी का रोल कौन प्ले कर रहा है, टू वाई, तो टू वाई का स्क्वायर प्लस सी का रोल फोर जेड प्ले कर रहा है तो ए सी का भी स्क्वायर। ओके, यहां तक हो गया a square plus b square plus c square. अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, प्लस टू ए मल्टीप्लाई होता है, ठीक है, ए कौन है, एक्स है, बी कौन है, टू वाई है, plus two multiply by b कौन है, two y multiply by c four z है, और फाइनली हमारा टू इंटू ए कौन है, एक्स है, और सी फोर जेड है। देख रहे हैं ना, थोड़ा चैलेंजिंग, बस देखने में चैलेंजिंग है आपको ना, एकदम पक्का पक्का खिलाड़ी बना रहे हैं लोग अलजेब्रा में। तो ये करते रहना है आपको, सांस लेना है और ये करते रहना है, घबराना नहीं है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। एकदम प्रॉपर आपका अटेंशन एकदम प्रॉपर होना चाहिए। जहां आपने यहां वहां देखा काम खत्म हो जाएगा, फिर आप कंफ्यूज होगे कि कहां था मैं। ओके, सो इसमें आपका ना अटेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अब आपसे एरर होने के चांसेस बहुत जीरो हो जाएंगे। X square plus two y है, है ना, ब्रैकेट के अंदर का स्क्वायर है तो फोर वाई स्क्वायर हो जाएगा। फिर यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर का स्क्वायर है, फोर फोर जा सिक्सटीन जेड स्क्वायर हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे two into x into two, two two जा four, four x y, four x y plus two two जा फोर, फोर फोर जा sixteen, sixteen y z, sixteen y z plus two four जा एट एक्स जेड। देख रहे हैं गाइस कितना मतलब थोड़ा लेंदी है देखने में, बस ये चीज लेंदी है, मगर आंसर एकदम प्यार से आ जाएगा अगर आपने घाई नहीं की तो। अगर आपका अटेंशन बिगड़ा तो गड़बड़ी हो जाएगी, और जल्दीबाजी भी की तो भी गड़बड़ हो जाएगी। ये बहुत ही स्मूथ ट्रांजिशन होगा और आप देखेंगे कि एक भी एरर आपसे नहीं होगा। आप सोचिए, मेरे को भी ये सब किए ना बहुत दिन हो गए गाइस, समझे ना, मुझे लगता है बहुत ज्यादा ही दिन हो गए हैं सब बच्चों लोग को बताए हुए, बट कितना कंट्रोल में है। एक एक चीज मेरे को आदत है पहले से स्मार्टली सॉल्व करने की, स्लोली सॉल्व करने की। सेकंड देखो, two x minus y plus z का होल स्क्वायर। अब गाइस आपके सामने माइनस आया है केस में, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा मजा आएगा क्योंकि थोड़ा सा टेंशन हमारा और बढ़ जाएगा। पॉजिटिव था तो टेंशन नहीं था। क्या था हमारा second question guys, two x, two x minus y plus z का होल स्क्वायर। ठीक है, कुछ भी घबराना नहीं है, माइनस आ गया है तो भी अब देखो कैसे एकदम स्मार्टली सॉल्व करते जाएंगे। लेकिन हर बार हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है आइडेंटिटी को लिखना कि we which identity we are trying to utilize in this case. Okay, so this is a plus b plus c का whole square, that is equal to a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two a c. Alright, so अब यहाँ पे a का रोल टू एक्स प्ले कर रहा है, b का रोल माइनस वाई और c का z प्ले कर रहा है। तो कुछ सोचना ही नहीं है, चलो आराम से कर। A का स्क्वायर यानी टू एक्स का स्क्वायर, b का स्क्वायर, देखो प्लस यहां लगा दो, लेकिन b कौन रोल प्ले कर रहा है, माइनस वाई का स्क्वायर होगा। इतना स्मार्टनेस दिखाना है आपको गाइस। प्लस c का score, square sorry z role play कर रहा है, ठीक है, सो z का square <coughs> sorry plus two multiply by, okay, a कौन है, टू एक्स है, b कौन है, माइनस वाई है, प्लस, ओके, प्लस टू इंटू बी का रोल कौन प्ले कर रहा है, माइनस वाई कर रहा है, सी का जेड कर रहा है, plus two two A C, A C A का रोल कौन प्ले कर रहा है गाइस, ए का रोल प्ले कर रहा है टू एक्स और बी का, सॉरी सी का जेड कर रहा है। देखो A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two A C. आराम से एकदम बस करते जाना है, ज्यादा सोचना नहीं है। टू का टू एक्स का स्क्वायर फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस वाई का स्क्वायर है तो प्लस वाई का स्क्वायर हो जाएगा वो, है ना, और प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा, और यहां पे जेड का स्क्वायर हो जाएगा। टू टू जा फोर माइनस फोर एक्स वाई, क्योंकि यहां पे एक माइनस है मल्टीप्लीकेशन में, टू यहां पे भी माइनस एक है तो माइनस लग जाएगा, और two y z, two y z, यहां पे टू टू जा four x z plus four x z. देख रहे हैं गाइस कितना एकदम मस्त एकदम स्मूथली आपको करते आना है, ध्यान रखना है माइनस का। माइनस वाला केस में थोड़ा सा और आपका अटेंशन बढ़ जाता है भाई, प्लस वाले में तो टेंशन ही नहीं है, सब जगह प्लस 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 लगाते चलो, लेकिन जैसे ही माइनस आता है केस में आपका अटेंशन बढ़ जाएगा। यहाँ पे एक माइनस था, अगली बार दो हो सकता है, शायद तीनों भी केस माइनस में आ जाए, तो जैसे जैसे माइनस का केसेस बढ़ेगा आपका अटेंशन और बढ़ते हुए जाना चाहिए। और अब हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ के थर्ड वाले पे। ओके, थर्ड वाले पे आ चुके हैं, जरा क्वेश्चन लिख लेते हैं पहले, पहले दिखाते हैं आपको क्या है थर्ड वाला क्वेश्चन। थर्ड वाला क्वेश्चन है गाइस वहां पर minus two x plus three y plus two z, यहाँ पे भी एक केस है माइनस में, ए वाला, इसके पहले बी वाला केस था माइनस में, ठीक है। सो क्वेश्चन क्या है, minus two x plus three y plus two z का स्क्वायर। ओके गाइस, फॉर्मूला लिख रहा, क्वेश्चन लिखा रहूंगा ना तो फिर आप अब देखिए थर्ड वाला ये है हमारा केस। अब देखो ये ए का रोल प्ले कर रहा है, ये बी का और ये सी का प्ले कर रहा है, और हमारा फॉर्मूला क्या है, A plus B plus C का होल स्क्वायर है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two A C. Guys आपको हर बार फॉर्मूला को या फिर इस आइडेंटिटी को लिखना है ताकि आपको एग्जामिनर को बताना है कि आप ये आइडेंटिटी यहां पर यूटिलाइज कर रहे हैं। <coughs> ओके, सो देखिए गाइस क्या हो रहा है यहां पर, ए का स्क्वायर, ए कौन है, माइनस टू एक्स है और उसका स्क्वायर प्लस थ्री वाई का स्क्वायर क्योंकि वो बी का रोल प्ले कर रहा है, प्लस टू जेड का स्क्वायर क्योंकि वो सी का रोल प्ले कर रहा है, प्लस टू इंटू ए, ए है माइनस टू एक्स, बी है, बी है हमारा three y into three y plus two multiply by B है हमारा थ्री वाई और सी है हमारा टू जेड। ओके, देख रहे हैं ना, मैं कोई घाई नहीं कर रहा हूं, एकदम आराम आराम से कर रहा हूं। मैं भी आप लोगों की तरह एक टीचर ही नहीं हूं बल्कि एक स्टूडेंट भी हूं, और मुझे पता है कि गलती कहाँ होती है। गलती जल्दीबाजी में होती है। टू मल्टीप्लाई बाय ए का role minus two x play कर रहा है और सी का रोल टू जेड प्ले कर रहा है। गाइस यहाँ पे ये मल्टीप्लिकेशन में थोड़ा स्पेस कम पड़ रहा है, देख रहे हैं कितना बड़ा बड़ा इक्वेशन बन रहा है। हाँ, पहली बार आपसे इतने बड़े बड़े इक्वेशंस आपके सामने आ रहे होंगे, एक्सप्रेशन जहाँ पे आपकी पूरी लाइन कंप्लीट हो जा रही है। ओके, अब ये लाइन अब देखो थोड़ा छोटी हो जाएगी, सिंप्लीफाई हो जाएगी। तो माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर है, आई मीन स्क्वायर है, माइनस टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, प्लस फोर, और एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस थ्री वाई का स्क्वायर थ्री थ्री जा nine y square, two z का स्क्वायर टू टू जा फोर जेड का स्क्वायर। ओके, और यहां पर देखिए तीन केसेस हैं, तीन में से एक माइनस में है तो हमारा एक आंसर मतलब मेन आंसर माइनस में आएगा। टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स वाई। ओके, यहाँ पर तीनों केसेस प्लस में है तो मेन आंसर प्लस में आ जाएगा। पहले ही प्लस माइनस मत लिख दिया करो गाइस, हाँ बहुत ही केयरफुली इस चीज को करना होता है। अगर आप कहीं पहले प्लस माइनस लिख दोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व। ओके, यहाँ पर आप देख रहे हैं ट्वेल्व आएगा आपका, और वो हो जाएगा twelve y z, twelve y z. अब यहां देखो, यहां पे देखिए तीन केसेस में से एक माइनस में है तो एक माइनस आंसर आएगा। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट। ओके, और ये एट एक्स जेड नेगेटिव वाला आएगा, और फाइनली आपका आंसर आ गया four x square plus nine y square plus four z square minus twelve x y plus twelve y z minus eight x z. समझ रहे गाइस? देखो काफी ये सब चैलेंजिंग है, सब थोड़ा ताकत भी लग रही है, सब एक ही गो में मैं शूट भी करता हूँ, तो प्लीज जरा ध्यान से सब अच्छे से करते आइए आप लोग भी। और अब हम लोग का थर्ड क्वेश्चन भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, हम आ चुके हैं फोर्थ पे। और फोर्थ वाला क्या है, three a minus seven b minus c का होल स्क्वायर। अब गाइस यहाँ पे आपके सामने फर्स्ट टाइम ऐसा केस आया है जहां पे दो टर्म्स नेगेटिव में है हमारे, सीधे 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 कितने टर्म्स नेगेटिव में है, दो है। तो यहाँ पे हो जाएगा क्या, चलो यहीं पे ट्राई करते हैं इसको। Three a minus seven b, fourth वाला, three a minus seven b minus c का होल स्क्वायर, ये हमारा फोर्थ केस है गाइस। ये हमारा आंसर यहाँ पे खत्म हो चुका है, ठीक है, थर्ड वाले का। सो मिक्स मत हो जाना, मेरे को नेक्स्ट पेज पे कर लेना चाहिए था। चलो नेक्स्ट पेज पे करते हैं, क्या सोचना है पेज इसके लिए। चलो फोर्थ क्वेश्चन फिर से लिख रहा हूँ। फोर्थ क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा, three a minus seven b minus c का होल स्क्वायर। ओके, अब देखिए गाइस आप समझ गए रहेंगे आइडेंटिटी तो वही यूज होने वाली है, बट थोड़ा सा चैलेंज बढ़ गया है इस बार। क्यों? क्योंकि दो दो केसेस हमारे नेगेटिव में हैं। सो फॉर्मूला हम आइडेंटिटी लिख देंगे जो यूटिलाइज कर रहे हैं, ए प्लस बी का c, a plus b plus c का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two a c. Okay, ये आइडेंटिटी हम इसमें यूटिलाइज करेंगे। और ए का रोल कौन प्ले कर रहा है, थ्री ए, बी का माइनस सेवन बी और सी का minus c. Okay, c का रोल सी नहीं प्ले कर रहा है, माइनस सी प्ले कर रहा है। तो ऐसे है ये सब कुछ। तो आओ क्या होगा, ए का स्क्वायर, ओके, ए का स्क्वायर यानी थ्री ए का स्क्वायर, थ्री ए का स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में बी का स्क्वायर माइनस सेवन बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर, सी कौन है, माइनस सी है, उसका स्क्वायर। ओके, ये इतना स्मार्टली देख रहे हो क्या, प्लस टू मल्टीप्लाई बाय ए कितना है, थ्री ए है, और बी कितना है, माइनस सेवन बी है। हम्म, प्लस टू इंटू बी कितना है गाइस, जरा ध्यान दो, बी कितना है, बी है हमारा minus seven B multiply by C कितना है, माइनस सी है। और फाइनली लास्ट वाला प्लस टू इंटू ए कितना है, three A multiply by C कितना है, माइनस सी। देख रहे हैं हर बार वो फाइनल कंप्लीट करने में उधर अंडा होने लग रहा है, आई मीन स्पेस कम पड़ रहा है, ये थ्री ए है, ध्यान रखना। अब क्या, चलो थ्री ए का स्क्वायर कितना होता है, थ्री थ्री जा नाइन ए स्क्वायर। हाँ, अब देखिए माइनस का आंसर प्लस हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर है, सेवन सेवन जा forty nine B square minus C का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, so nine A square plus forty nine B square plus C square. अब यहां नोटिस करो गाइस, थर्ड वाले केस में क्या हो रहा है, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे एक दो तीन केस है। देखो पहले साइन देखना है हम लोग को, तीन केस में से एक केस नेगेटिव है तो मेन आंसर तो माइनस में आएगा, इतना तो आपको अच्छे से आना चाहिए। टू थ्री जा सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू हो जाएगा, सो हो जाएगा फोर्टी टू माइनस वाला फोर्टी टू और ए और बी है इसके साथ लगे हुए रहेंगे। ये केस में जरा ध्यान दो, वन टू थ्री, थ्री टर्म्स है मल्टीप्लीकेशन में, उसमें दो टर्म्स नेगेटिव है, यानी अब आंसर पॉजिटिव आएगा। ओके, सेवन टू जा फोर्टीन, ओके, या फिर यू कहो कि सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और फोर्टी नाइन टू जा नाइनटी एट होगा। तो ये आप ऐसे भी मल्टीप्लाई करके उसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। ओके, एक बार जरा चेक कर लेते हैं। ओ सॉरी गाइस, देखो मैं थोड़ा यहाँ पे मिसअंडरस्टैंड कर गया, यहाँ है हमारा केस, देखो ये सेवन बीच में आ रहा है, तो मेरे से भी मिस्टेक हो सकती है तो आपसे भी हो सकती है। सेवन टू जा फोर्टीन होगा खाली, ओके, और प्लस वाला fourteen B C, fourteen B C. और लास्ट वाला केस देखो गाइस, तीन टर्म्स हैं, इसमें से एक नेगेटिव है तो नेगेटिव में आएगा आंसर आपका, और टू थ्री जा सिक्स और फैक्टर, वेरिएबल्स ए है और सी है, सिक्स ए सी। सो गाइस आपका आंसर आ गया nine A square plus forty nine B square plus C square minus forty two A B plus fourteen B C minus six A C. देख रहे हैं ना गाइस, अभी मेरा भी दिमाग चकरा गया था, मैं इस सेवन को इधर झूठ मूठ का मल्टीप्लाई करता। ध्यान दो आपके फैक्टर्स कौन से कौन से वाले हैं और कौन से कौन से वाले को आपस में मल्टीप्लाई करना है।
तो गाइस ऐसे आपका भी दिमाग चकरा सकता है, अटेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ वहाँ देखना नहीं है कि कौन आपके बाजू में बैठा है और कौन नहीं, भूल जाना है दुनियादारी, तब जाके आप इस चीज को परफेक्टली सिंप्लीफाई कर पाएंगे। माइनस टू एक्स, मेरे लिए भी ये चैलेंज है कि क्या मैं वन गो में इसको कंप्लीटली एकदम नीट एंड क्लीन तरीके से और हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी यानी हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर्स निकाल पाऊंगा कि नहीं। ओके, सो कभी-कभी मुझसे भी गड़बड़ी हो जाती है, तो प्लीज थोड़ा सा रेस्पेक्ट करना और उसको, अ, मजाक मत बनाना मेरा इंटरनेट पे, ठीक है, हो जाता है जल्दी जल्दी में। अब गाइस नेक्स्ट, हाँ देखो a plus B plus C के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी है a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two A C. Okay, अब यहाँ पे ए का रोल प्ले कर रहा है कौन, माइनस टू एक्स, बी का फाइव वाई और सी का माइनस थ्री जेड। ओके, सोलह, चलो ए का स्क्वायर यानी minus two, hmm, minus two x का स्क्वायर प्लस, हाँ माइनस टू एक्स का स्क्वायर, बी क्या है प्लस फाइव वाई यानी फाइव वाई का स्क्वायर, सी कौन है, हाँ माइनस थ्री जेड है और उसका square plus two multiply by A कौन है माइनस टू एक्स है मल्टीप्लाई बाय बी है five y plus two multiply by B कौन है फाइव वाई है, सी कौन है माइनस थ्री जेड है plus two multiply by A कौन है माइनस टू एक्स है और सी है माइनस थ्री जेड। ओके, थोड़ा क्विक करना है। सो ये हो जाएगा हमारा माइनस टू का टू एक्स का होल स्क्वायर है गाइस, तो ये हो जाएगा four x square plus five y का स्क्वायर, फाइव फाइव जा twenty five y, sorry guys twenty five y square plus minus three का स्क्वायर नाइन हो जाएगा और जेड स्क्वायर। सो ये हो जाएगा आपका four x square plus twenty five y square plus nine z. अब ये वाले केस को जरा अप्रोप्रिएटली देखो इतने को, हाँ तो यहाँ पे एक दो तीन टर्म है, एक टर्म नेगेटिव है तो पहले हम नेगेटिव लगा देंगे, ये हमारा बहुत स्पेशल अटेंशन होना चाहिए क्वेश्चन में। ओके, टू टू जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ओके ट्वेंटी, टू टू जा फोर, फाइव जा ट्वेंटी और एक्स वाई। ओके, अब जरा इन तीनों पे ध्यान देते हैं। ऐसा आपको, अ, उसके ऊपर खींचना नहीं है गाइस ये लाइन, ओके, नहीं तो, अ, अच्छा नहीं लगेगा। बस मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि हमारा ध्यान अब सिर्फ इतने पे होना चाहिए। ये तीन टर्म्स में एक टर्म नेगेटिव है, मेन आंसर नेगेटिव में आएगा। टू फाइव जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी, थर्टी वाई जेड माइनस थर्टी वाई जेड। ओके, और फाइनली आपका यहाँ पे देखिए एक टर्म इन तीनों में से एक नेगेटिव दूसरा नेगेटिव, यानी आंसर अब पॉजिटिव में आएगा। टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व एक्स जेड।
गाइस देख रहे हैं सब लंबा है और धनाधन धनाधन ऑलरेडी हमने सारे क्वेश्चंस किए हैं और अब आ गया है क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सिक्स्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सिक्स्थ वाला क्या है जरा देखते हैं, और वो है आपका वन अपॉन, देखिए गाइस यहाँ है, हाँ, वन अपॉन फोर का, sorry one upon four a minus one upon two b plus one का whole square. So guys same identity use हो रही है, क्वेश्चन लिख लूं फिर आपको सॉल्व करके दिखा देता हूं। One upon four a minus one upon two b plus one का होल स्क्वायर। ओके देखिए गाइस ये है आपका। अब थोड़ा सा लास्ट क्वेश्चन है, नो डाउट थोड़ा चैलेंजिंग तो हो ही गया है क्योंकि फ्रैक्शन में आ गया है केस, अभी तक एक भी केस फ्रैक्शन में नहीं आया था। फ्रैक्शन के साथ साथ वहां पे नेगेशन भी है, आई मीन नेगेटिव भी है, सो आपको उसका भी बहुत ख्याल रखना है। आओ A plus B plus C का, देखो इतनी बार ये फॉर्मूला लिख दिया होगा आपने कि आपको अब यह फॉर्मूला याद हो जाएगा। A square plus B square plus C square plus two a b plus two b c plus two a c. Okay, so ये बहुत ज़्यादा हो रहा है गाइस, इतना बड़ा एक्सरसाइज है क्या बताऊं, पर आपको वन गो में ही मेरे को ये कंप्लीट करना है। ए कौन है, वन अपॉन फोर ए, ए का रोल प्ले कर रहा है उसका स्क्वायर, हाँ, प्लस बी कौन है, minus one upon two b. Actually मेरे को बी अपॉन टू और ए अपॉन फोर लिख देना चाहिए था, बट कोई बात नहीं, कहीं आप कंफ्यूज ना हो जाओ। प्लस वन का square, okay, A, A square plus B square plus C square तो हो गया, plus two a b, two multiply by a कौन है, ओके ए कौन है, वन अपॉन फोर ए है, मल्टीप्लाई बाय बी कौन है, माइनस वन अपॉन टू बी है। देख रहे थोड़ा कॉम्प्लेक्शन बड़ा है गाइस, मेरे को ना इसको ए अपॉन फोर और बी अपॉन टू लिखना चाहिए, या आपको भी ऐसा ही लिखना चाहिए। <clears throat> Plus two multiply by b कितना है, minus one upon two b multiply by c कितना है, one, plus two multiply by a कितना है, one upon four a multiply by c one है हमारा। ओके वन, अब ये देखो गाइस ए अपॉन फोर का स्क्वायर हो जाएगा a square upon a square upon four four जा सिक्सटीन, यहाँ पे आंसर प्लस में हो जाएगा b square upon two two जा फोर, ये तो वन ही होगा, राइट, ध्यान रखना इस बात का। अब यहां देखो, देखो हम्म, ये देखिए ऐसा है, ये तीन हमारे केसेस है, ये पी सी, ये तीन केसेस है। तो गाइस इसमें ऊपर वाला टू और ये वाला टू कट जाएगा, हाँ, एक ही बार नेगेटिव है तो एक नेगेटिव आ जाएगा आंसर, और ऊपर क्या ए और ए का मल्टीप्लिकेशन बचा हुआ है, ए और बी का सॉरी, तो ए बी हो जाएगा, और डिनोमिनेटर में फोर है तो minus A B upon four. इतना स्मार्टली आपको ये चीज करनी है। ओके, अब हम क्या कौन सा वाला केस सिंप्लीफाई करेंगे, देखो ये हो चुका था, अब ये ये क्या है, प्लस टू, ये मल्टीप्लाई का निशान था ना, ये देखिए ये तीनों है, टू वन जा टू वन जा, राइट, वन वन जा वन। पहले बात तो ये ध्यान दो कि नेगेटिव में हमारा आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखो एक ही नेगेटिव है तो नेगेटिव आ जाएगा आंसर, बी है तो बी ऊपर बच जाएगा और नीचे हमारे पास कुछ भी नहीं है, वन ही आ रहा है तो हम उसको इतने पे ही छोड़ देंगे। और लास्ट वाला केस टू वन जा टू टू जा ए अपॉन टू। ओके, अच्छा हाँ गाइस यहाँ पे पॉजिटिव आएगा क्या आंसर, क्योंकि देखो सारी चीजें पॉजिटिव में है। और इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सिक्स क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया, सिक्स्थ वाला, जिसका आंसर आया है A square upon sixteen plus B square upon four plus one minus A B upon four minus B plus A upon two. Okay guys, so बहुत मेहनत करनी पड़ रही है इस एक्सरसाइज के पीछे क्योंकि बहुत लंबा एक्सरसाइज है। और अब हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर फाइव में हमारे लिए क्या गिवन है। सो फाइनली गाइस हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आ गए हैं और क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कह रहा है फैक्टराइज। यहाँ पे आपके सामने दो इक्वेशंस गिवन हैं और उन दोनों को सॉल्व करते हैं गाइस। और इसके बाद वाला जो क्वेश्चन आएगा ना सिक्स से लेकर सिक्सटीन तक, उसका एक सेपरेट वीडियो बना देंगे क्योंकि ऑलरेडी ये काफी लेंदी हो गया है, उसको अपलोड करने में कहीं बहुत चैलेंज ना आ जाए। ओके, सो आओ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का फर्स्ट वाला, और ये फिफ्थ वाला भी इसके लिए इसमें किया जा रहा है क्योंकि ये बिल्कुल क्वेश्चन नंबर फोर्थ से सिमिलर है। क्या है, four x square plus nine y square plus sixteen z square plus twelve x y minus twenty four y z minus sixteen x z. Okay guys, so ये यहाँ पे एक आपके सामने एल्जेब्रिक पॉलिनोमियल गिवन है, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल गिवन है और आपको इसको क्या करना था, फैक्टराइज करना है, इसको और सिंप्लीफाइड वर्जन में दिखाना है। <coughs> समझ गए? सो गाइस देखो मैं फोर एक्स के बदले क्या लिख सकता हूं, ये बात मेरे को ध्यान देनी है कि मैं फोर एक्स के बदले टू एक्स लिख सकता हूं और उसका स्क्वायर लिख सकता हूं। ठीक है, अब सेकंड वाला केस देखिए जरा, आपको यहां पे भी देखते हुए चलना है कि ये चीजें इससे मैच करे। ओके, नाइन वाई के बदले में देखो साइन बाद में लगाना, साइन बाद में लगाना, ठीक है, साइन पहले लगा दोगे ना तो गड़बड़ हो जाएगा। ये हो जाएगा थ्री वाई के स्क्वायर के बराबर और ये हो जाएगा फोर जेड के स्क्वायर के बराबर। ओके, हमको अभी जस्ट हमने जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में किया a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two a c का स्क्वायर वाला फॉर्मूला यहाँ पे बन रहा है। <coughs> बट हमको ये बात का कोशिश ध्यान रखना है कि हमारे को यहाँ पे नेगेटिव में गिवन है। अगर ये चीजें पॉजिटिव में होती थी तो मैं चुपचाप तीनों जगह प्लस लगा देता था, बट जो कि मैं यहाँ पे एक नेगेटिव देख रहा हूं, यहाँ पे एक नेगेटिव देख रहा हूं, तो ये बात मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन तीनों में से कौन सा केस नेगेटिव में होने वाला है। ठीक है, सो गाइस देखिए फर्स्ट वाला जो केस यहाँ पे प्लस वाला है, प्लस ए बी, यानी ए बी प्लस में हो सकता है और बी भी प्लस में हो सकता है। ठीक है, यहां पे माइनस आया है, ठीक है, और यहां पे भी माइनस आया है आपका, यानी कोई एक case Y Z X Z कौन सा केस माइनस वाला होने वाला है। सो फर्स्ट वाले केस से हम नोटिस कर रहे हैं कि एक्स वाई हमारा पॉजिटिव होने वाला है, तो नो डाउट गाइस हमारा जो लास्ट वाला केस है वो हमारा नेगेटिव होगा।
So I hope so guys इस बात को आप समझ रहे रहोगे हाँ कि साइन नेगेटिव वाला फोर जेड के साथ लगेगा, राइट, फोर जेड के साथ नेगेटिव लगेगा, बाहर आप बिंदास प्लस लिखिए, उससे फर्क नहीं पड़ रहा है। ओके, माइनस फोर जेड का जो होल स्क्वायर, स्क्वायर होगा ऑब्वियसली सिक्सटीन जेड स्क्वायर आएगा आपका। और फिर अब ये केस देखिए, हाँ प्लस ट्वेल्व है, हमको क्या चाहिए टू इंटू एक्स का कौन रोल प्ले कर रहा है, टू एक्स प्ले कर रहा है, वाई का रोल कौन प्ले कर रहा है, थ्री वाई प्ले कर रहा है। देखो टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स वाई आ रहा है हमारा, यानी अभी तक हम प्रॉपरली सही जा रहे हैं। माइनस हम्म ट्वेंटी फोर, हमको क्या चाहिए टू इंटू वाई, वाई का रोल कौन प्ले कर रहा है गाइस, वाई का, वाई का रोल थ्री वाई प्ले कर रहा है। और जेड का रोल कौन प्ले कर रहा है, जेड का रोल आपका माइनस फोर जेड प्ले कर रहा है। ओके, तो यहां पे ये प्लस हो जाएगा और multiply by minus four Z. देखो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और आंसर अब नेगेटिव में आएगा, यानी हमने प्रॉपर स्टेप लिया था वहां पे। Plus hmm, two multiply by x, x कितना है टू एक्स है और जेड कितना है माइनस फोर जेड है। देखो टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन और माइनस वाला सिक्सटीन एक्स जेड, यानी बहुत ही चैलेंजिंग क्वेश्चन है गाइस और बहुत ही स्मार्टली करना था। और अब हम फाइनली ये बात ऐसे बोल सकते हैं कि ये किसकी तरह हो गया है, हम्म, ये हो गया है two x plus three y minus four z के स्क्वायर के बराबर हो गया है। ओके, सो ध्यान से आपको ये बात समझनी थी कि यहाँ पे ए का रोल कौन प्ले कर रहा था वो बनाना था, बी का रोल और सी का रोल। लेकिन उससे बड़ा जो चैलेंज था कि वो जो नेगेटिव आया है वो नेगेटिव एग्जैक्टली किसके साथ लगेगा, और उसके लिए गाइस आपको एक्सट्रीम स्मार्टनेस तो चाहिए ही चाहिए। अगर उससे कम स्मार्टनेस आप हो तो आप इस चीज को मैनेज नहीं कर पाते थे कि ये आपको साइन नेगेटिव वाला फोर जेड के साथ लगेगा। ओके, सो यहाँ पे आपको ये आइडेंटिटी को बिल्कुल ही ऐसे दिखानी है और आपको अगर जरूरत पड़े तो आप इस आइडेंटिटी को, आई मीन इस आइडेंटिटी को आप अपने तरीके से भी पेश कर सकते थे। और ये चीज मालूम है ना किसके बराबर हो जाती है, two x plus three y minus four z एक ब्रैकेट में, और फिर से two x minus sorry three y होगा, थ्री वाई माइनस फोर जेड दूसरे ब्रैकेट में, क्योंकि जगह जगह पे आंसर्स ऐसे हैं और मैं चाहता हूं कि आप उसको मिस कर जाएं। ओके गाइस, सो, अ, अगर आपको जरूरत पड़ रही है तो आपको ये चीज आपको समझनी होगी कि आप ये चीज कैसे सॉल्व करेंगे, बात खत्म है ना। तो यहाँ पे आपका a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two a c के जैसा हो गया है सिचुएशन आपका। ओके, सो अगर आप चाहें तो उसको सिर्फ बता दें कि अगर मेरे पास ऐसा केस आता है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two A C. अगर हमारे पास ऐसा सिचुएशन आता है तो ये केस हो जाएगा हमारा a plus B plus C के होल स्क्वायर के बराबर। और वही चीज़ देखो यहाँ पे आई थी तो मैंने ये आंसर लिख दिया है और आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का फर्स्ट वाला भी हो गया है। ओके गाइस, थोड़ा टाइम दे रहा हूँ एक्सप्लेनेशन करने में ताकि आपसे किसी भी तरह का एरर ना हो, क्योंकि ये सब आपके खून में धस जाना चाहिए, ऐसी डिफिकल्ट और ब्यूटीफुल चीजें। और finally guys question number fifth का सेकंड क्वेश्चन जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर सिक्स से सॉल्व करेंगे क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज्यादा हो चुका है, ऑलमोस्ट वन आवर का वीडियो हो चुका है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा two x square plus y square, यहां देखिए two x square plus y square plus eight z square minus two square root of two x y plus four square root of two y z minus eight x z. ठीक है, रीड किया आपने, अब आओ उसको सिंप्लीफाई करते हैं गाइस, मैंने लिख लिया तब तक। टू एक्स स्क्वायर प्लस, हाँ प्लस क्या था, वाई स्क्वायर है गाइस, हाँ गड़बड़ देखो यहाँ पे वाई स्क्वायर होगा, प्लस एट जेड स्क्वायर, फिर minus two square root of two x y plus four square root of two y z minus eight x z. अब गाइस टू एक्स का स्क्वायर क्या होता है जानते हो, स्क्वायर रूट ऑफ टू का एक्स का square root of two x का square, square root of two का स्क्वायर टू हो जाएगा और एक्स का स्क्वायर हो जाएगा। मैं साइन अभी नहीं लगा रहा हूं क्योंकि दो जगह पे देखो साइन है नेगेटिव वाला, मैं पहले साइन लगाना की आदत नहीं डालूंगा। ये हो जाएगा वाई स्क्वायर और ये हो जाएगा एट है ना, एट, तो एट क्या होता है two square root of two z का स्क्वायर। देखो two square root of two का स्क्वायर क्या होगा, टू टू जा फोर हो जाएगा, फोर मल्टीप्लाई बाय टू एट हो जाएगा। इतना स्मार्टनेस होना चाहिए गाइस, आप क्लास टेंथ नाइन्थ का न्यूमेरिकल है और बहुत ही ब्यूटीफुल है सब कुछ। अब हम आते हैं साइन पे कि एग्जैक्टली हमारा साइन कहाँ पे लगेगा ताकि हमसे कोई गड़बड़ी ना हो। अब जरा ध्यान दो गाइस, वाई जेड वाले केस में हमको पॉजिटिव चाहिए, राइट, पॉजिटिव आ रहा है देखो वाई जेड वाले में, और एक्स वाले केस में हमारा नेगेटिव आ रहा है, यानी एक्स वाला केस हमारा नेगेटिव हो जाएगा और वाई जेड वाले केसेस पॉजिटिव हो जाएंगे। ये इतना स्मार्टली आपको करना है, ये बात अगर आपको नहीं पता चल रही है तो फिर गड़बड़ हो जाएगा गाइस सारा। <coughs> समझ रहे हो आप लोग? अब जरा देखो कि क्या बन रहा है हमारा बाकी केस। बाकी केस क्या बन जा रहा है, माइनस, हम्म, सॉरी हम तो प्लस लिख के चलने वाले हैं, फॉर्मूले के रिगार्डिंग हमको डिजाइन करना है इसको, plus two multiply by, hmm, two multiply by A B, A B, A क्या है, ए क्या है हमारा minus square root of two x है और बी क्या है हमारा वाई है, है ना, हमने बी बनाया है ना इधर, ओके। तो ये देखिए टू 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 नेगेटिव वाला टू स्क्वायर रूट ऑफ टू आएगा, नेगेटिव वाला टू स्क्वायर रूट ऑफ टू और एक्स वाई, यानी अभी तक हम सही जा रहे हैं। हाँ, प्लस यहाँ पे हमको क्या चाहिए, four square root of two y z चाहिए, राइट। और हमारा फॉर्मूला क्या है, टू बी सी, यानी टू, हाँ बी, बी का रोल कौन प्ले कर रहा है, वाई कर रहा है, सी का रोल प्ले कौन कर रहा है, two square root of two into, हाँ इंटू टू, यहाँ पे मल्टीप्लाई मेरे को लगाना चाहिए था, two square root of two z. Okay, थोड़ा चैलेंजिंग है गाइस, इतना एकदम हलवा नहीं है। टू बी, बी कौन है, वाई है, सी कौन है, two square root of two z है, यानी अभी तक हमारा केस एकदम प्रॉपर जा रहा है। और फाइनली गाइस लास्ट वाला two A C, two A, A कितना है, हाँ ये प्लस से लिख के चलते हैं हम हमेशा, मल्टीप्लाई बाय ए, ए कितना है minus square root of two x, हाँ इंटू सी कितना है, सी कितना है, देखो इसी के नीचे सी लिख दे रहा हूँ guys, two square root of two z. अब देखो क्या यही चीज आ रही है, देखो टू का मल्टीप्लाई टू से होगा तो फोर, टू का मल्टी स्क्वायर रूट ऑफ टू का मल्टीप्लाई स्क्वायर रूट ऑफ टू से होगा तो टू, यानी फोर टू जा एट, एट एक्स जेड, और एक माइनस है तो minus minus eight x z. I hope so guys समझ रहे रहोगे, बहुत ताकत लगा रहा है, बहुत मेहनत करनी पड़ रही है इस एक्सरसाइज के लिए मेरे को। सो फॉर्मूला क्या हो जाएगा हमारा, minus square root of two x, ये ए का रोल प्ले कर रहा था, प्लस बी का रोल वाई प्ले कर रहा था, प्लस सी का role two square root of two z कर रहा था, और ये इसके स्क्वायर के बराबर है। समझ रहे हो आप लोग? सो, इसी के लिए थोड़ा चैलेंजिंग भी दिख रहा है आप लोगों को, बट यकीन मानिए इसके बाद ये चैलेंज आपका काफी हल्का हो गया होगा। Y plus two square root of two z, फिर एक ब्रैकेट में minus two square root of two x plus y plus two square root of two z, दो बार हम इसको ब्रैकेट में लिख देंगे। और गाइस अगर हमको आइडेंटिटी को दिखानी है तो हम बता देंगे कि भैया हमारा ये a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two a c जैसा हो गया था, और ये किसके बराबर होता है, a plus b plus c के होल स्क्वायर बराबर होता है। इसके लिए हमने a plus b plus c का होल स्क्वायर बना दिया उसको। ऑलराइट गाइस, तो काफी डिफिकल्ट था मैं मानता हूं, लेकिन यकीन मानिए ऐसे डिफिकल्ट चीजें करके ही आप जिंदगी में आगे बढ़ेंगे। इसमें आपका एल्जेब्रा एकदम क्लियर हो जाएगा, आपके बेसिक एक्सपोनेंट्स की प्रॉपर्टीज क्लियर हो जाएगी, माइनस प्लस को लेके ना आप एकदम परिपक्व हो जाएंगे। सो गाइस अब हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, जो हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे, क्योंकि एक ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, वन आवर का होने आ गया है। और हम क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेके क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को कल एक नए सेपरेट वीडियो में शूट करेंगे आपके लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thanks a lot guys.